सतलुज नदी के महत्व और इसे स्वच रखने के लिए SJVNL के रामपूर हाइड्रो पावर स्टेशन ने एक मुहिम शुरू की है इस मुहिम के तहट रामपूर उपमंडल के दत्रनगर में सतलुज तर्ट पर गंगा आर्ती की तर्च पर कांशी के पंडेतों से सतलुज अराधना करवाई जाएगी सतलुज अराधना के बाद सतलुज नदी को स्वच बनाने की मुहिम भी शुरू होगी तिब्बत के मानसरोवर से निकल कर किनौर होते हुए बहने वाली सतलूज नदी के महत्तो और इसकी उप्योगिता को दर्शाने के लिए वेभिन माध्यमु से विद्धुत उप्तादन में लगी स्जे वेनल ने प्रयास स्टेज कर दिये हैं स्जे वेनन का रामपुर हाइड्रो पावर स्टेशन परयावन समरक्षन और लोगों के लिए जीवन दायनी के रूप में सतलूज नदी के योगदान के बारे में जानकारी देगा इसी के मद्रजर गंगा घाट की तर्ज पर 7 अक्टूबर की शाम को काशी के पंडित दतनगर के समीब नदी तट पर सतलूज अराधना करेंगे इस कारेक्रम को भव्य और लोगों तक सकारात्मक संदेश पहुँचे इसके लिए रामपूर हाइड्रो पावर स्टेशन ने बंदोबस्त पूरे कर लिए हैं सुरेश ठाकूर ने कहा कि सतलूज नदी के कारण ही सफलता पूर्वक बिजली तयार की जारी है इसके लावा भी ये नदी लाखों लोगों की प्यास बुझा रही है किसानों के लिए मैदानी इलाकों तक सिंचाई का पानी उपलवध हो रहा है इसके लावा परवण संरक्षन में सतलूज नदी की एहम भूमिका है इसलिए इस नदी को स्वच रखने के लिए लोगों में जागरूपता लाना समय की सबसे बड़ी जरूरत है उन्होंने का कि लोगों को गंगा आरती की तरज़ पर सतलूज अराधना कर उन्हें इसकी पवितरता के साथ ही उप्योगिता की भी जानकारी दी जाएगी हमपूर HPS हाइडर पावर स्टेशन जो है वो साथ तारीक को साथ अक्तूबर को सतलूज अराधना करने जा रहा है इसका मुख्या देश्या है कि सतलूज को स्वच रखा जाए इसके पानी को स्वच रखा जाए और इससे लोगों को लॉंग टर्म में बेनिफिट हो इसका में जो उचित्या है वो यह है कि सतलूज नदी जो है वो हमारे देश को अपार संपती अड़ करने में अब अभूत पूर जो है वो अपना योगदान दे रही है साथ में यह हमारे क्रिशी का जो बढोतरी है उसके लिए भी बहुत ज़्यादा इसका मथव है तो इसको जितना हम साफ रखेंगे उससे ज़्यादा जो बिमारियां हैं या टोक्सिन्स हैं और टोक्सिक मठीरियल जो है उसमें नहीं जाएंगे तो हमारे जो आनाज है जो इस मौके पर निगम के महाप्रबंधक मानव संसाधन पी इस नेगी सहिद कई अधिकारी मौजूद थे सेटी चैनल के लिए रामपुर से विशेशर नेगी की रिपोर्ट